तो आपको पता चल गया ही होगा कि आज हम क्या बनाएंगे तो आप मेरी वीडियो को स्कीप मत करना एंड तक जरूर देखना और आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक करना फ्री में सब्सक्राब है तो सब्सक्राब तो जरूर ही करना और बेल आइकन को भी दबा देना जिससे की हमाई नवे वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे का हमारी चैनल में स्वागत है कावे जानी एंड कवन जानी में चलो हम लोग इंस्टन रगडा पेटीस बनाना शूरू करते हैं उसकी सामगरी देख लेते हैं हरे मटर जिसको मैंने एक आलू के साथ पका लिये थे नमक डाल के यह है गाठिया, है इमली की चट्नी, यह है कोथमबीर की चट्नी का पाउडर है यह प्याज जिसको मैंने इस तरह से काट लिया था मैंने टिक्की बना ली थी, आप इसको पेटीस भी बोल सकते हैं मैंने उबले हुए आलू को स्मैस करके उसके अंदर अत्रक नमक और लसुन डालके इसको स्टैलो फ्राइ कर लिया था और इस श्रिप में तो हम बनाना शूरू करते हैं तो पहले मैंने ऐसी खाली प्लेट ले ली है उसमें हम लोग अब उबले हुए मटर डालेंगे देखो मैंने इस तरह से हरे उबले हुए मटर को डाल दी है इसमें उसके उपर पेटिस रखेगे उसके उपर ये दोनों चट्निया डालेंगे उसके उपर धन्य की चट्नि डालेंगे उसके उपर गाठिया और प्याज डालेंगे उसके उपर प्याज डालेंगे उसके उपर जीरा पाउडर डालेंगे इस हमारी रगड़ा पेटीस बनके तैयार हो गई है यह है इंस्टान रगड़ा पेटीस आपको मेरी वीडियो पसल आई होए तो लाइक करना फ्री में सब्सक्राइब है तो सब्सक्राइब कर ज़री कर और बैल आइकन को भी दबा देना जिससे कि आपको मेरी नई वीडियो के नोटिफिकेशन मिलती रहे शेयर करना और कॉमेंट करना मत बूलना झाल झाल झाल